हेलो दोस्तों, मैं गीता गोयल Bagdi kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आपके साथ आम की एकदम नई रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी मिठाई। तो इसमें आपको रसमलाई, गुलाब जामुन, रबड़ी का टेस्ट आने वाला है और ना ही इसमें ज़्यादा तामझाम करना पड़ेगा। बहुत ही कम खर्चे में आप ये मिठाई बनाकर तैयार कर लोगे। ना मलाई चाहिए, ना आपको मावा चाहिए, ना मिल्क पाउडर और ना ही इसमें घी चाहिए। बहुत ही कम सामग्री में बनकर टेस्टी सी मिठाई आप बना के तैयार कर लोगे। बाज़ार में महंगे मिलने वाली मिठाई आप घर पे आसानी से बना सकते हो। जब भी मीठा खाने का मन करे तो झटपट से ये मिठाई बना के तैयार कीजिए। तो चलिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया एक आम। तो यहाँ पे मैंने भारी भरकम वाला बड़ा सा आम लिया इस तरीके का। आपको भी भारी भरकम वाला आम लेना है, अगर नहीं मिलता है तो कोई बात नहीं, आप दो आम ले सकते हो। तो आम को मैंने अच्छे से धो लिया। तो आपको इसी तरीके का आम चाहिए जो जिसमें खूब सारा है जो पलप मिल जाए। तो एक जो अभी दूसरे वाले आम आ रहे हैं छोटे छोटे, तो वो रेसे वाले आम आपको नहीं लेने हैं, उससे आपकी रेसिपी है जो अच्छी नहीं बनेगी। तो सबसे पहले आम को अच्छे से धो लेंगे, फिर हम क्या करेंगे, इसको छिलका है जो हटा देंगे। तो आम को हमें छील के और इसका है जो पलप निकाल लेना है। तो आम खाना तो सभी को पसंद है, मगर आम की कुछ अलग और एकदम अनोखी मिठाई मिल जाए तो क्या बात है। तो इन दिनों में ना आपके साथ मैंने आम की बहुत सारी रेसिपी है जो शेयर की है, तो आप मेरे चैनल पे देख सकते हो। और अगर आपको आम की और भी रेसिपी देखनी है तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि आप मेरे आने वाली वीडियो है जो देख सके सबसे पहले। तो मैं आपके लिए आम की एकदम यूनिक यूनिक रेसिपी और लेके आने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आम को दूसरी साइड में छील लेंगे। तब तक हम गैस पे एक पैन रखेंगे, इसके अंदर आधा लीटर जितना दूध डाल देंगे। तो आधा लीटर दूध है जो काफ़ी है, इससे आपकी किलो भर से ज़्यादा मिठाई बन जाएगी। और इसमें हम टेस्ट के अनुसार हम यहाँ पे चीनी डाल देंगे और चीनी के साथ में ही हम यहाँ पे डाल देंगे दो इलायची को तोड़ के। तो दो इलायची को थोड़ा सा कूट के डाल लेंगे। तो आम और दूध के साथ इलायची का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपको अच्छा लगे तो डाल लीजिए, नहीं अच्छा लगे तो कोई बात नहीं, स्किप भी कर सकते हो। तो एक बार बस इस तरीके से चला देंगे तो ये भी हमारा काम साथ साथ में हो जाएगा। बस दूध में हमें अच्छा सा उबाल लाना है। तो आज हमें दूध को ज़्यादा पकाना वगैरह नहीं है, रबड़ी नहीं बनानी है इस दूध की। तो ये देख सकते हो उबाल आ गया है। तो आँच को अब हम मीडियम कर देंगे और मीडियम आंच पे चार से पाँच मिनट तक दूध को उबलने देंगे। और इधर मैंने आम को भी अच्छे से छील लिया है। अब हम क्या करेंगे, आम का है जो पलब निकाल लेंगे। तो जैसे भी आपको आम का पलब निकालना है वैसे इस तरीके से निकाल लीजिए। तो आज की जो हमारी मिठाई है ना, एकदम ठंडी ठंडी मीठी मीठी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इन दिनों में आपको पता है कोई त्यौहार तो आने वाले नहीं है और मीठे खाने का मन तो करता ही है। तो आप इस तरीके से जब भी मीठा खाने का मन करे तो ये मिठाई बना के ज़रूर खाइए। तो ये देख सकते हो यहाँ पे मैंने आम का सारा पलब है जो निकाल लिया है। अब हम यहाँ पे लेंगे एक ग्राइंडिंग जार और इसके अंदर सारा आम का पलब है जो इस तरीके से डाल देंगे।
तो सारा प्लब है जो मैंने आम का इस तरीके से डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें टेस्ट के अनुसार चीनी डाल देंगे। अगर आम मीठा है तो थोड़ी चीनी कम डालिए और अगर आपका आम थोड़ा खट्टा है तो थोड़ी चीनी ज़्यादा ऐड कर दीजिए। अब थोड़ा सा हम यहाँ पे दो तीन चम्मच जितना पानी ऐड कर देंगे, आप चाहे तो दूध भी डाल सकते हो और बस इसे अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो आम को मैंने एकदम स्मूथ सा पीस लिया। तो ज़्यादा पानी वगैरह इसमें ऐड नहीं करना है, बस इतना ही डालिए कि आम अच्छे से पिस जाए। अगर ज़रूरत लगे तो डाल लीजिए, नहीं तो कोई बात नहीं, बिना पानी डाले आप पीस सकते हो तो पीस लीजिए अच्छे से। और ये देख सकते हो एकदम स्मूथ सा मैंने पीस लिया है। तो यहाँ पे फिर से याद दिला देती हूँ, आपको इस बात का ध्यान रखना है, जो रेसे वाले आम हैं वो आप बिल्कुल भी ना लें, नहीं तो क्या होगा, आपकी मिठाई का सत्यानाश हो जाएगा, क्योंकि वो खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगती है। और यहाँ पे ये देख सकते हो दूध को उबलते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। तो इसे हमें गाढ़ा नहीं करना है, बस इतना ही गाढ़ा करना है। अगर दूध पहले से ही गाढ़ा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर दूध गाढ़ा नहीं है तो बस पाँच मिनट के लिए उबाल लीजिए। अब हम इसे रख देते हैं साइड में ठंडा होने के लिए। तब हम यहाँ पे एक बड़ा सा बाउल लेंगे और इसके अंदर जो हमने एक कटोरी आम की प्यूरी ली है ये डाल देंगे। तो एक कटोरी आपको आम की प्यूरी लेनी है और बाकी आम की प्यूरी है वो आपको बचा के भी रखनी है, सारी नहीं लेनी है। तो ये बात मैंने पहले आपको नहीं बताई थी, बातों बातों में याद नहीं रहा। और अब हम यहाँ पे लेंगे जिस कटोरी से हमने आम की प्यूरी ली है उसी कटोरी से एक कटोरी जितनी सूजी लेंगे और थोड़ी थोड़ी सूजी इसके अंदर डाल के मिक्स कर देंगे। तो याद रहे पानी वगैरह हमें बिल्कुल भी नहीं डालना है, आम की प्यूरी के अंदर ही हमें इसे मिक्स करना है। तो अच्छे से मिक्स करते जाएंगे, थोड़ी थोड़ी सूजी डालते रहेंगे ताकि इसमें कोई भी गुठली वगैरह ना बने। बस इस तरीके से बाकी बची हुई सूजी भी डाल देंगे। तो सूजी आप मोटी या पतली कोई सी भी ले सकते हो, दोनों ही सूजी चलेगी। तो अच्छे से बस मिक्स करेंगे इसे। तो सूजी को मैंने अच्छे से देख सकते हो मिक्स कर लिया है। तो कलर वगैरह डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब हम ढक के इसे दो से तीन मिनट के लिए रख देंगे, सूजी बस हल्की सी फूल जाए। तो ये देख सकते हो इसे लगभग दो तीन मिनट हो गए रखे हुए और सूजी हमारे अच्छे से फूल चुकी है और ये गाढ़ा हो चुका है मिश्रण। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे इसे फुलाने के लिए यहाँ पे थोड़ा सा मीठा सोडा। तो यहाँ पे मैंने मीठा सोडा लिया है, आप मीठे सोडे की जगह है जो बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हो आधी चम्मच जितना। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल देंगे क्योंकि ये मिश्रण थोड़ा सा गाढ़ा है, तो हम इस तरीके से थोड़ा सा पानी डाल के और इसे थोड़ा सा पतला कर लेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि मीठा सोडा है जो अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाए। तो इस तरीके से थोड़ा सा इसे चला लेंगे, अच्छे से थोड़ा सा फेंट लेंगे इस तरीके से। तो ये देख सकते हो घोल को मैंने अच्छे से जो फेंट लिया एकदम फ्लफी सा हो गया है। तो इस तरीके का हमें गाढ़ा घोल चाहिए, तो ना तो इससे पतला रखना है ना इससे ज़्यादा हमें गाढ़ा रखना है। तो चलिए इसे ले चलते हैं गैस की तरफ और फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं मिठाई को। तो सबसे पहले गैस को ऑन करेंगे, इसके ऊपर एक नॉन स्टिक तवा रखेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप लोहे का तवा भी ले सकते हो, मगर उसमें आपको थोड़ा घी ज़्यादा डालना पड़ेगा, या फिर आप पैन या कढ़ाई कुछ भी ले सकते हो। इस पर हल्का सा है जो तेल लगा देंगे इस तरीके से, तो आधी चम्मच भी घी नहीं लगने वाला इस पर। आप चाहे तो रिफाइंड तेल भी लगा सकते हो। और अब हम इस पर हल्का तवा गर्म होने के बाद में इस तरीके से एक एक चम्मच जितना, बस छोटी चम्मच से एक एक चम्मच जितना है जो मिश्रण डाल देंगे।
तो एकदम छोटू छोटू से हमें बनाने हैं तो बस इस तरीके से डाल देंगे थोड़ा सा हल्का सा इसे फैला देंगे। तो ज़्यादा मोटा नहीं फैलाना है, ना ही ज़्यादा पतला फैलाना है तो बस इस तरीके के फैला देंगे ये फूलने के बाद में थोड़े से मोटे हो जाएँगे। तो बस जितने आपके तवे पे आते हैं उतने फैला दीजिए। तो इस तरीके से सारे डाल देंगे। याद रहे, आँच को हमें बिल्कुल ही धीमी रखना है। आप चाहे तो बिना तेल घी भी बना सकते हो, मगर घी या तेल लगाने से क्या होता है, इसका कलर थोड़ा सा अच्छा लगता है, ऐसे लगता है जैसे हमने फ्राई की है ये मिठाई। तो इस तरीके से धीमी आँच पे ऊपर से अच्छे से ड्राई होने तक पका लेंगे और जब ऊपर से ये अच्छे से ड्राई हो जाए और चिपके ना हाथ के तो हम क्या करेंगे, अब इस तरीके से इसे पलटी करा देंगे। तो एकदम सावधानी से इसे पलटी करा देंगे, बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट होते हैं। तो सारे बस इस तरीके से पलट देंगे। कलर देख सकते हो कितना प्यारा है। तो इस तरीके से सारे पलट देंगे और बाद में हम क्या करेंगे, इसे दूसरी साइड भी अच्छे से पकने देंगे। आपकी इच्छा हो तो ऊपर थोड़े घी और लगा सकते हो आप। तो हम बिना घी के ये मिठाई बना रहे हैं, बहुत ही कम घी लगेगा। तो पूरी मिठाई बनाने में ना आपको लगभग छोटी चम्मच से आधी चम्मच जितना ही घी लगेगा। आप चाहे तो इस तरीके से चम्मच से भी डाल सकती हो, तभी यहाँ पे जगह बच गई है तो मैं इस पर थोड़े से और डाल देती हूँ इस तरीके से। तो जो फ्राई हो जाएँगे उन्हें हम निकाल लेंगे और इस तरीके से ये देख सकते हो दोनों साइड से अच्छा सा कलर आ गया है तो अब हम इसे निकाल लेंगे। तो दूसरी साइड वैसे तो पका हुआ है, मगर इस तरीके से थोड़ा सा हल्का सा कलर आ जाएगा तो हम इन्हें निकाल लेंगे। तो इन्हें पकने में लगभग तीन से साढ़े तीन मिनट जितने लग जाते हैं इस तरीके से जो पक जाएँगे इन्हें हम प्लेट में निकालते जाएँगे और बाकी और तवे पे इस तरीके से डालते जाएँगे। तो सारी मिठाई हम इसी तरीके से बना लेंगे। तो एक कटोरी आम के पलव और एक कटोरी सूजी से आप ढेर सारी मिठाई बना के तैयार कर लोगे। तो अगर घर में मेहमान भी आ जाए ना तो भी आप ये रेसिपी बना के खिलाइए, बहुत ही ज़्यादा आपकी तारीफ़ करेंगे और बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी होती है। तो ये देख सकते हो मैंने सारी सूजी और आम की है जो पकौड़ियाँ बना ली है। तो इस तरीके से हमारी सूजी आम की पकौड़ियाँ ढेर सारी बनकर तैयार होगी। आप चाहे तो इसे ऐसे ही खा सकते हो क्योंकि ये हल्की मीठी है, हमने थोड़ा सा इसमें मीठा डाला है। तो एक मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। इस तरीके से ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा सुपर सॉफ्ट बनी है। अभी ये बहुत ही ज़्यादा गर्म है तो हाथ भी जल रहे हैं। तो चलिए इसे रखते हैं साइड में। तो अब जो हमने दूध मीठा करके रखा है इसकी बारी है, तो इसे ले लेते हैं। ये देख सकते हो अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा, हल्का गुनगुना होगा तो भी चलेगा, मगर ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। तो अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे क्योंकि इसमें मलाई आ गई है। अब जो एक कटोरी जितना हमने पलप बचा के रखा ना, एक कटोरी से कम होगा तो भी चलेगा। तो यहाँ पे एक कटोरी जितना पलप बच गया था क्योंकि मेरे पास काफ़ी बड़ा सा आम था, तो ये सारा डाल देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। तो चम्मच से या इस तरीके से हैंड मिक्सर से कर सकते हो, या फिर आप मिक्सी जार में डाल के भी इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर सकते हो। अच्छे से समोसा बना लेंगे इसे। दूध और आम का पलव अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। तो दूध को ज़्यादा गाढ़ा करने की ज़रूरत नहीं है, हमने आम का पलव डाला है तो ये काफ़ी गाढ़ी हमारी रबड़ी बन जाएगी इस तरीके से। ये देख सकते हो अच्छे से मैंने इसमें मिक्स कर लिया इसको। और अब जो हमारी आम की जो हमने सूजी की पकौड़ियाँ बना के रखी है ना, वो सारे इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे।
तो इस तरीके से ना आम की ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगती है और खाने का टेस्ट बहुत ही अमेजिंग लगता है। आपको गुलाब जामुन, रस मलाई और साथ में आइसक्रीम जैसा टेस्ट आएगा अगर आप इसे ठंडा करके खाओगे। आप चाहे तो आप इस तरीके से है जो फ्रिज में रख सकते हो या फिर आप क्या कर सकते हो, अगर गर्मा गर्म खाना चाहते हो तो गर्मा गर्म भी खा सकते हो। तो मगर हम इसे थोड़ा सा ठंडा करके खाएँगे तो और भी ज़्यादा ये टेस्टी लगेगी। ऊपर से थोड़ी सी पिस्ता और बादाम के कतरन से गार्निश कर देंगे इस तरीके से। ये देख सकते हो हमारी टेस्टी सी रसीली सी aam ki mithai बनकर तैयार हो गई है। तो चलिए इसे बाउल में निकाल लेते हैं और फिर इसे रखते हैं फ्रिज में। तो इस तरीके से बाउल में डाल के आधे घंटे के लिए फ्रिज में भी रख सकती हो। ऊपर से थोड़ी सी इस तरीके से गार्निश और कर देंगे काजू बादाम की कतरन से। अगर मेहमानों को खिलाने वाले हो तो कटोरी में डालिए, ऊपर से गार्निश करके और इस तरीके से दीजिए, चार चाँद लग जाएँगे और आपकी खूब तारीफ़ करेंगे। तो एक मैं आपको कट करके दिखाती हूँ, बाद में मैं इसे फ्रिज में रखूँगी आधे घंटे के लिए। तो थोड़ा चेक करना तो भाई बनता है, क्योंकि अब हमने इतनी मेहनत की है तो थोड़ा सा इसे टेस्ट भी कर लेते हैं कि कैसी हमारी रेसिपी बनी है। तो चलिए मैं कट करके दिखाती हूँ कि कितनी ज़्यादा ये सॉफ्ट है। तो काटने से ही पता चल रहा है कि ये कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है। तो इस तरीके से बना के आप भी ज़रूर खाइए। इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे तो ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।